हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में एनालाइज करने वाले हैं डिटेल में कि कल nifty 50 और bank nifty किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं, प्राइसिंग क्या बन रहा है, मार्केट कल किस तरह बिहेव कर सकता है और क्या लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं अप साइड के लिए और डाउन साइड के लिए। और साथ ही देखेंगे फिन nifty को भी, क्योंकि कल है फिन nifty की एक्सपायरी, तो फिन nifty को भी डिटेल में देख लेते हैं कि कल फिन nifty किस तरह परफॉर्म कर सकता है और क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, सारी चीजें डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो में बने रहिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और डिटेल में एनालाइज करते हैं सबसे पहले bank nifty को। तो वन डे टाइम फ्रेम पर अगर bank nifty की बात करें तो फ्रेंड, तो देखिए bank nifty की जो कैंडल बनी है वो बनी यहाँ पर रेड कैंडल, लेकिन इस रेड कैंडल ने डाउन साइड से रिजेक्शन लिया है। और देखो प्राइस ने क्या किया, यहाँ से सपोर्ट लेके धीरे धीरे करके मूवमेंट दिखा रहा है अप साइड। अगर देखें तो धीरे धीरे करके मूवमेंट चल रही है, यहाँ पर एक भी प्रॉपर तरह से बुलिश कैंडल नहीं है। जिस तरह से प्राइस मूव कर रहा है धीरे धीरे करके पहुंच चुका है 0.5 और 0.6 लेवल के आसपास। इंपॉर्टेंट हमारे पास क्या है, फर्स्ट हर्डल 0.5 का लेवल, यानी कि 500 राउंड नंबर। अभी अगर देखें तो आज यहाँ पर 500 के आसपास जाकर इसने क्लोजिंग करी है, लेकिन 500 अबव मार्केट जो है सस्टेन नहीं कर पाया है। तो अगर प्राइस फिर भी मूव करता है और हाई ब्रेक करता है इस कैंडल का, लास्ट कैंडल का हाई ब्रेक, तो फिर इसके लिए जो नेक्स्ट टारगेट बनेगा वो बनेगा 52,000 राउंड नंबर। लेकिन डेली टाइम फ्रेम पर 500 अबव क्लोजिंग चाहिए, तभी आगे के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। और ये जो फ्रेंड एरिया है ना, ये यहाँ पर ये डिसीजन एरिया है कि प्राइस यहाँ पर मूव करेगा अप साइड या फिर मूव करेगा डाउन साइड, क्योंकि यहाँ से देखो मेजर जो ट्रेंड इसका चल रहा था ना, वो क्या चल रहा था, डाउन चल रहा था। डाउन साइड से सपोर्ट लिया है प्राइस ने और धीरे धीरे करके मूवमेंट दिखाना स्टार्ट किया है अप साइड। लेकिन जिस तरह से मूव कर रहा है ना, तो यहाँ पर थोड़ा सा जो है रिस्की ट्रेड बन रहा है अप साइड के लिए। प्रॉपर यहाँ पर देखो एक या तो बुलिश कैंडल बनाए यहाँ पर वनडे पर, क्योंकि बुलिश कैंडल नहीं बन रही है। प्राइस ने धीरे धीरे करके मूवमेंट तो दिखाया है, लेकिन एक भी परफेक्ट बुलिश वाली कैंडल नहीं है। ये डिसीजन एरिया है, यहाँ पर सेलर्स भी हावी हो सकते हैं और यहाँ पर बायर्स भी हावी हो सकते हैं। प्राइस को डाउन लाना है या फिर अप ले जाना है, ये एरिया डिसाइड करने वाला एरिया है, ठीक है। तो इस एरिया के आसपास जो भी प्लान करे सोच समझ कर, अगर प्राइस 52,000 अबव अगर सस्टेन करने लग जाता है जिस दिन, उस दिन फिर आगे के टारगेट, यानी कि फिर हमारा स्ट्रॉन्ग व्यू हो जाएगा यहाँ पर पूरी तरह से क्या है बुलिश का, फिर हमारे पास आगे के ये टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं। लेकिन अभी जिस लेवल पर है ये हमारे पास क्या है, रिजेक्शन का एरिया है। कहीं से भी प्राइस क्या कर सकता है, यहाँ से रिजेक्शन फेस कर सकता है। सेलर्स अपनी पोजिशन यहाँ पर फिर से बना सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा एरिया जो है ना, ये ध्यान रखना एरिया। और डाउन साइड से देखो प्राइस ने 50 EMA अबव जो है सस्टेन करना भी स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो इसका जो प्राइस अगर चेंज होगा, प्राइस 50 EMA बिलो सस्टेन करेगा, तब हम चलेंगे बेरिश के लिए। अभी हमारा व्यू यहाँ पर पूरी तरह से बेरिश का भी नहीं है ना, यहाँ पर बहुत ज़्यादा हम बुलिश हैं। प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग जो व्यू है वो बन रहा है यहाँ पर इंट्राडे पर्पज से बुलिश का, ठीक है। तो सारे सिनेरियो है यहाँ पर, थोड़ा सा जो एरिया है ना, ये थोड़ा सा रिस्की एरिया है। अब चलते हैं 15 मिनट पर और यहाँ पर लेवल्स मार्क करते हैं। एक सेकंड, एक बार चार्ट को ना आवरली टाइम फ्रेम पर भी देख लेते हैं, ठीक है, इससे थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा।
तो अवली टाइम फ्रेम पर अगर देखो फ्रेंड, तो इसका जो बिहेवियर है, प्राइस का जो बिहेवियर है, बेरिश के लिए कब प्लान करेंगे, जब ये अपने पिछले सपोर्ट को ब्रेक करेगा। पिछला सपोर्ट देखो इसका ब्रेक ही नहीं हो रहा है, ठीक है, पिछला सपोर्ट ब्रेक नहीं हो रहा है और एक ये नया हाई बनाते हुए जा रहा है। देखो इसका नया हाई बन रहा है लेकिन पिछले सपोर्ट को ब्रेक नहीं करा। तो इसमें जो व्यू है ना वो क्या है, अप साइड के लिए, लेकिन अप साइड का मोमेंटम उस तरह से मिल नहीं पा रहा है क्योंकि मार्केट दो दिन से क्या करता है, गैप अप ओपन करता है और साइडवेज हो जाता है। इसको रिमूव कर देती हूँ एक बार। यहाँ पर देखो प्राइस क्या करता है, गैप अप ओपन किया, अच्छा खासा गैप अप ओपन किया, लेकिन साइडवेज हो गया, थोड़ा सा मूव किया डाउन साइड। यहाँ देखो आज भी गैप अप ओपन किया, प्राइस डाउन आया, लेकिन एक ही कैंडल यहाँ पर बुलिश बनी, लेकिन उसका भी हाई ब्रेक नहीं कर पाया। तो यहाँ पर क्या हो रहा है ना, प्राइस जब भी गैप अप ओपन करता है तो थोड़ा सा ट्रेड रिस्की हो जाता है। यहाँ पर देखो गैप अप ओपन किया, ट्रेड पूरा रिस्की। यहाँ पर देखो गैप अप ओपन किया, ट्रेड पूरे दिन रिस्की बना। तो थोड़ा सा जो व्यू है ना अप साइड लिए वो रिस्की है। पहले तो प्राइस गैप अप ओपन कर देता है, अप साइड के जो टारगेट होते हैं वो पहले ही डन कर देता है। तो इसके लिए जो ट्रेड बन रही वो थोड़ा सा रिस्की बन रही अप साइड के लिए। तो अप साइड का जो भी ट्रेड प्लान करें फ्रेंड, इस एरिया के आसपास सोच समझ कर करें, क्योंकि सेलर्स का भी यहाँ पर एरिया है, कहीं से भी जो है बड़ी सेलिंग आ सकती है, एक बड़ी कैंडल बन सकती है जहां पर पोजीशन बनाई जा सकती है डाउन साइड के लिए। अब यहाँ पर देखो डाउन साइड से एक ट्रेंड लाइन अगर हम मार्क करें, पहले तो ये अपने पिछले सपोर्ट को ब्रेक ही नहीं कर रहा है, एक हमारे पास ये वाला हर्डल है, सॉरी ये सपोर्ट के ट्रेंड लाइन, यहाँ से अगर हम मार्क करें ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन इसी एरिया से बार बार सपोर्ट ले रहा है, अगर इसको मार्क कर दे ये ज़्यादा परफेक्ट है। देखो यहाँ पर तो प्राइस क्या कर रहा है, पिछले सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर रहा है। जब one day time sorry hourly time frame पर पिछला सपोर्ट ब्रेक होना स्टार्ट होगा तब यहाँ पर सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है फ्रेंड। तो ये ट्रेंड लाइन और ये सारी एरियाज इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। अप साइड से सॉरी यहाँ पर डाउन साइड से जो स्ट्रॉन्ग लेवल है वो हमारे लिए बन चुका है 300, 300 ब्रेक करेगा और ये ट्रेंड लाइन अगर ब्रेक हो जाती है, सस्टेन करता है, तो फिर आगे के टारगेट डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं। फिर हमारे पास यहाँ पर 51,000 डाउन नंबर और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 880 और 800 ये टारगेट निकल कर आएंगे डाउन साइड के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर सोच समझ कर ट्रेड प्लान करना, जब तक प्राइस 300 लेवल ब्रेक नहीं करता है तब तक हम डाउन साइड के लिए प्लान नहीं करेंगे, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ पर एक बार 50 एम ए ओपन कर लेते हैं। तो देखो पहले यहाँ पर प्राइस नहीं क्या था, 50 एम ए के आसपास आके सपोर्ट लिया, प्राइस अप गया, फिर से डाउन आया, 50 एम ए का सपोर्ट लिया, फिर से प्राइस अप है। तो अगर प्राइस के साथ ये मूव करता है तो फिर से 50 ई एम ए, एक बार ध्यान रखना 50 E M A, 50 E M A के आसपास प्राइस किस तरह से मूव करे, क्योंकि यहाँ पर इसका गैप भी है। तो 50 ई एम ए के आसपास आकर आपको देखना होगा कि यहाँ पर सेलिंग प्रेशर बन रहा है या फिर बाइंग प्रेशर। अगर फिर से बाइंग बनती है तो फिर से मूव कर सकता है ये अपसाइड, ठीक है। तो चलते हैं अब यहाँ पर 15 मिनट टाइम फ्रेम पर और कल के लिए लेवल्स मार्क करते हैं। एक सेकंड चार्ट यहाँ पर सेट कर लेते हैं।
तो पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर अगर देखें तो प्राइस देखो गैप अप ओपन हो गया, धीरे धीरे करके मूवमेंट दिखाया डाउन साइड। बहुत ज़्यादा चांसेस थे इसके डाउन साइड आने के और 300 का लेवल ब्रेक करने के, क्योंकि जो इसका प्राइजेशन दिखाई दे रहा था ना वो दिखाई दे रहा था डाउन साइड के लिए। यहाँ पर मार्क करें 300 राउंड नंबर, यहाँ पर ये, और देखो 300 के आसपास आकर प्राइस ने सपोर्ट लिया है और उसके बाद मूव किया अप साइड। लेकिन फ्रेंड देखो अप साइड से प्राइजेशन जो बना था वो डाउन साइड के लिए बना था। जब तक पिछला लो सॉरी पिछला हाई जब तक ब्रेक नहीं करता तब तक हम प्लान कैसे कर सकते थे अप साइड के लिए। डायरेक्टली यहाँ पर इसने एक बड़ी कैंडल खींच दी अप साइड। तो इस तरह में अगर आपको रनिंग में जाना है तो रनिंग में ही पॉइंट मिल सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस अप तो गया लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। 500 का टारगेट था, 500 से रिजेक्शन और फिर से डाउन। तो इसी तरह का मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो थोड़ा सा समझ कर ही ट्रेड प्लान करें यहाँ पर। और आज का हाई मार्क कर लेते हैं यहाँ पर, ये वाला हाई 584 का लेवल, और डाउन साइड से जो स्ट्रॉन्ग एरिया है वो है 300 राउंड नंबर। तो मार्केट अगर यहाँ पर ओपन होने के बाद ओपन होने के बाद देखो ये ट्रेंड लाइन भी आ रही है, अगर 300 बिलो अगर सस्टेन करता है तो फिर डाउन साइड के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। और जो टारगेट होगा सबसे पहले मार्क करेंगे यहाँ पर ये वाला हर्डल, ठीक है, 200 अराउंड 200 से लेकर 170 ये हमारे पास हर्डल होगा। ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक किया तो फिर नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर देखने को मिल सकता है, वो होगा यहाँ पर 100। अगर इसको ब्रेक किया तो फिर नेक्स्ट टारगेट 51,000 डाउन नंबर, ये एरिया, ये बेस, ठीक है। तो ये कुछ लेवल्स होंगे डाउन साइड के लिए, तो इन लेवल्स को ध्यान रखना। तो फर्स्ट जो टारगेट होगा वो होगा यहाँ पर 200 से लेकर 170, ठीक है, और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 100, अगर इसको ब्रेक किया तो फिर 51,000 डाउन नंबर, ये टारगेट डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं। अब हम बात करें अगर अप साइड के लिए, अप साइड के लिए तो देखो फ्रेंड, अगर मार्केट ओपन हो जाता है यहाँ पर और इस ट्रेंड लाइन से अगर फिर से 300 के आसपास से सपोर्ट लेता है तो फिर से प्लान कर सकते हैं अप साइड, लेकिन देखो प्राइजेशन मिलना चाहिए, ठीक है, प्राइजेशन के साथ चलेंगे और अप साइड का जो मूवमेंट मिल सकता है वो 500 अबव, क्योंकि 500 अबव सस्टेन नहीं कर पाया है प्राइस, 500 अबव यहाँ पर टाइम स्पेंड करे और उसके बाद अगर हाई ब्रेकआउट करेगा तब जा सकते हैं अप साइड। तो 500 एक हमारे पास हर्डल होगा, यहाँ पर ये वाला हर्डल 513, क्योंकि इसी लेवल से रिजेक्शन फेस किया है और यहाँ पर जो है मार्केट सस्टेन नहीं कर पाया है। तो प्राइस अगर ओपन होने के बाद इस एरिया को ब्रेक कर देता है यहाँ पर और आज का हाई ब्रेक करता है तब जा सकते हैं अप साइड। और अप साइड हमारे पास जो टारगेट होगा वो हम लेकर चल सकते हैं। यहाँ पर अगर मार्क करें तो ये वाला हर्डल है 700 राउंड नंबर 700, ठीक है, लेकिन हाई के ऊपर सस्टेन करना चाहिए क्योंकि इसी एरिया से क्या हुआ था, रिजेक्शन फेस किया था। यहाँ पर देखो कैंडल ने क्लोज किया था लेकिन गैप डाउन ओपन हो गया, तो प्रॉपर यहाँ पर सस्टेन करेगा तब आगे के टारगेट देखने को मिल सकता है। एक हर्डल बनेगा 650, यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ, थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। यहाँ पर 650 और उसके बाद 699 यानी कि 700 राउंड नंबर, ठीक है। अगर इसको ब्रेकआउट किया तो फिर 780, यहाँ पर ये 770 780 अराउंड ये टारगेट होंगे यहाँ पर अप साइड के लिए।
देखो पंद्रह मिनट पर भी ना जो प्राइजेशन बन रहा है वो परफेक्ट नहीं बन रहा है। दो दिन से मार्केट जो है ना बहुत ही रिस्की ट्रेड बना रहा है, ठीक से मूवमेंट ही नहीं मिल रहा है। आप खुद भी देखो यहाँ पर ओपन हुआ गैप अप, साइडवेज हो गया, कुछ खास मूवमेंट नहीं दिखाया। अब देखो यहाँ पर भी गैप गैप अप ओपन हुआ, डाउन आ रहा था धीरे धीरे करके, और यहाँ पर एक छोटी सी रेंज बनी और एक ही कैंडल ब्रेक कर गई। अब इस तरह की कैंडल में ट्रेड करना ना बहुत रिस्की हो जाता है। फाइव मिनट पर अगर किसी ने रनिंग कैंडल में ट्रेड किया होगा तो पॉइंट यहाँ पर मिले होंगे, और हमारे पास टारगेट था फाइव हंड्रेड राउंड नंबर, ठीक है। लाइव स्ट्रीमिंग में भी बताया था, और यहाँ पर ऐसा नहीं कि मैंने ट्रेड नहीं किया, इस रनिंग कैंडल में भी मैंने ट्रेड किया, लेकिन 500 के आसपास जाकर यहाँ पर तुरंत एग्जिट भी कर दिया, क्योंकि 500 का हर्डल था। अभी जस्ट मैंने आपको बताया वन डे टाइम फ्रेम पर कि स्ट्रॉन्ग लेवल है 500। आज प्राइस गैप अप ओपन हो गया, 500 अबव सस्टेन नहीं कर पाया, फिर से प्राइस अप गया, फिर से 500 अबव सस्टेन नहीं कर पाया। तो 500 अबव अगर यहाँ पर सस्टेन कर जाता है और उसके बाद अगर निकालता है तब आगे के टारगेट देखने को मिल सकते हैं bank nifty में, ठीक है। डाउन साइड के लिए प्रॉपर बेरिश के लिए कब चलेंगे, 300 लेवल ब्रेक होगा तब हम चलेंगे डाउन साइड के लिए। जब तक प्राइस यहाँ पर इस एरिया में है तो हमारा जो व्यू रहेगा वो क्या रहेगा, बाइंग ऑन डिप का। 300 लेवल ब्रेक करेगा तब जा सकते हैं डाउन साइड के लिए, ठीक है। तो इन सारे लेवल्स को ध्यान रखना। बाकी देखते हैं मार्केट कल कहाँ पर ओपन होता है, गैप अप या फिर गैप डाउन, उसके अकॉर्डिंग हम वर्क करेंगे। जो भी नए लेवल्स होंगे फिर वो हम लाइव स्ट्रीमिंग में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो अप साइड के लिए ध्यान रखना फ्रेंड, बहुत ज़्यादा अगर गैप अप या गैप डाउन ओपन होता है तो प्राइस को 500 अबव 500 अबव सस्टेन करना हो तो अगर सस्टेन करेगा तभी आगे के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। 500 का स्ट्रॉन्ग लेवल है, और अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है सपोज 300 के आसपास तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना होगा, ठीक है। 300 का लेवल अगर ब्रेक कर देता है तब जा सकते हैं डाउन साइड के लिए, फिर आगे के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। आप देखते हैं कल ओपनिंग कहाँ पर होती है, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं डिटेल में nifty फिफ्टी को। तो पंद्रहवें टाइम फ्रेम पर अगर nifty की बात करें फ्रेंड तो देखिए nifty का जो प्राइजेशन है ना वो नया हाई इसने बनाया है आज फिर से 25,333 का हाई बनाने के बाद देखो इसका प्राइजेशन ये, ये यहाँ पर क्या चेंज हो चुका है। अगर इसको ब्रेक करता है down side of price 50 EMA below अगर सस्टेन करता है तो डाउन साइड का टारगेट देखने को मिल सकता है। फिर हमारे पास देखो ये वाले सपोर्ट होंगे, यहाँ पर ये लास्ट स्विंग और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ये वाला स्विंग, ठीक है। ये सारे के सारे हमारे पास क्या है, सपोर्ट एरिया है। तो प्राइस अगर इस लेवल को ब्रेक करेगा, सेफ रेट जो बनेगी वो इस लो के बिलो, ठीक है, यानी कि 200 का राउंड नंबर है, 200 बिलो प्राइस सेशन करेगा तब डाउन साइड का टारगेट देखने को मिल सकता है। यानी कि बेरिश का व्यू हम कब रखेंगे, जब ये लास्ट सपोर्ट को ब्रेक करेगा। यहाँ पर देखो अगर सपोर्ट ब्रेक करता है तो छोटा सा ही हर्डल है 200, अगर इस, इसको भी ब्रेक करना स्टार्ट करेगा तब जा सकते हैं डाउन साइड के लिए। तो चलिए कल के लिए लेवल्स मार्क करते हैं। सबसे पहले मार्क करेंगे यहाँ पर आज का हाई, और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर देखो ये वाला एरिया है 230 का एरिया, ठीक है, और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ये वाला हर्डल भी है 200 राउंड नंबर। ये हमारे पास क्या है, बेस है, सपोर्ट एरिया है, ठीक है। और अप साइड से हमारे पास जो हर्डल्स हैं, सबसे पहले यहाँ पर अगर हम मार्क करें तो 300 राउंड नंबर 290 300 ये हमारे पास अप साइड से हर्डल है। डाउन साइड से ये हमारे पास क्या है, सपोर्ट एरिया है। और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो हर्डल है वो है 160 अराउंड 160 और उसके बाद ये। तो देखो यहाँ पर मैंने कुछ लेवल्स मार्क करे फ्रेंड। तो अगर प्राइस कल यहाँ पर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद अगर 50 EMA बिलो अगर प्राइस सस्टेन करता है, 230 का लेवल भी है, अगर इसको ब्रेक करेगा तो नेक्स्ट टारगेट क्या बनेगा यहाँ पर 200 राउंड नंबर। अगर इसको भी ब्रेक कर देता है, क्योंकि देखो प्राइस अगर डाउन आता है तो एक बार यहाँ से सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है, क्योंकि ये एरिया हमारे पास क्या है, सपोर्ट है, ठीक है। तो यहाँ से एक बार सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है और फिर से अगर यहाँ से अप जाता है, अप जाने के बाद अगर रिजेक्शन फेस करता है तो यहाँ पर हमारा प्राइजेशन क्या हो जाएगा, यहाँ पर कंटिन्यू, ठीक है। तो 200 एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लेवल है, अगर इसको ब्रेक किया तो फिर नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 160 और उसके बाद ये टारगेट यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ, ध्यान रखना 230 का लेवल और उसके बाद 200 राउंड नंबर। अगर इसको भी ब्रेक किया तो फिर नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 160 और अगर इसको भी ब्रेक किया तो फिर नेक्स्ट यहाँ पर 120 अराउंड, ये टारगेट होंगे डाउन साइड के लिए। अब हम बात करें अगर अप साइड के लिए तो देखो फ्रेंड अप साइड यहाँ पर इस हाई के अबव सस्टेन करना चाहिए प्राइस, अगर सस्टेन करेगा तब आगे के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। फिर हमारे पास देखो three hundred, three hundred twenty around ये वाला रेजिस्टेंस है और उसके बाद यहाँ पर डे हाई है, तो प्राइसिंग के साथ चल सकते हैं अप साइड के लिए। तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर जो बनेगा तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर 335 ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक किया तो प्राइसिंग के साथ चलेंगे फ्रेंड और कैंडल्स के साथ, ठीक है। तो अप साइड हमारे पास जो हर्डल बनेगा वो बनेगा यहाँ पर अगर बात करें तो 400 राउंड नंबर, राउंड नंबर लेकर चल सकते हैं, लेकिन बीच में जो हर्डल्स बनेंगे तो फिर हमें प्राइसिंग के साथ चलना होगा, ठीक है। तो और स्ट्रॉन्ग लेवल क्या होगा यहाँ पर, एक हर्डल 350 अराउंड, एक सेकंड यहाँ पर मार्क कर देती हूँ, 350 का भी लेवल मार्क कर देती हूँ ये, क्योंकि 50 राउंड नंबर है, ठीक है। तो 350 और उसके बाद 400 राउंड नंबर। अब देखते हैं प्राइस ओपन कहाँ पर होता है, गैप अप या फिर गैप डाउन ओपन करता है फ्रेंड। देखो अगर गैप अप ओपन हो जाता है यहाँ कहीं पर और टाइम स्पेंड करके अगर हाई ब्रेकआउट करेगा तो फिर से अपसाइड का मूवमेंट देख सकते हैं, क्योंकि देखो अभी ये अपने पिछले सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर रहा है, ठीक है। अगर इसका पिछला सपोर्ट ब्रेक होने लग जाता है, जैसे ये वाला लो, अगर इसको ब्रेक करेगा तो इसके लिए नेक्स्ट हर्डल यहाँ पर है 200, अगर इसको भी ब्रेक करेगा तो ये आगे के टारगेट देखने को मिल सकते हैं nifty में। तो ये था एनालिसिस nifty 50 के लिए। चलिए अब देख लेते हैं डिटेल में फिर nifty को। तो एक बार अगर फिर nifty की बात करें वन टाइम फ्रेम पर फ्रेंड, तो देखो फिर nifty ने सपोर्ट लिया, ठीक है, और इसका 0.5 और जो 0.6 का एरिया है उसको भी ब्रेक कर चुका है, यानी इस ट्रेंड का यहाँ पर 0.5 और 6 का जो एरिया है वो ब्रेक हो चुका है। और देखो इस कैंडल ने ब्रेकआउट किया है। इस तरह की कैंडल हमें चाहिए किसमें, bank nifty में। इस तरह की कैंडल अगर बन जाती है bank nifty में तब आगे के मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। अभी bank nifty इस हर्डल को भी ब्रेक नहीं कर पा रहा है, यहाँ पर ये वाला हर्डल, ठीक है, bank nifty की बात बता रही हूँ, तो इसको ध्यान रखना। इस तरह की कैंडल हमें चाहिए, एक बुलिश कैंडल bank nifty में, तब आगे के मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। तो फिर nifty देखो यहाँ पर ब्रेकआउट भी कर चुका है और स्ट्रॉन्ग इसका व्यू क्या है यहाँ पर बुलिश का है।
अप साइड इसके लिए हर्डल क्या है यहाँ पर 800 राउंड नंबर, ये एरिया हमारे पास क्या है रेजिस्टेंस एरिया है, क्योंकि लास्ट यहाँ से देखो प्राइस डाउन आया था, अप गया था, यहाँ पर टाइम स्पेंड किया था और उसके बाद फिर से मूव किया था डाउन साइड के लिए। तो अभी इसने क्या किया, धीरे धीरे करके मूवमेंट दिखाना स्टार्ट किया अप साइड के लिए, धीरे धीरे करके मूवमेंट दिखाया, एक बुलिश कैंडल बनाई और उसके बाद अभी इसका प्राइस चल रहा है वो क्या चल रहा है अप, तो 800 का इसका स्ट्रॉन्ग लेवल है, ठीक है, फिन nifty में। अब चलते हैं यहाँ पर पंद्रहवें टाइम फ्रेम पर और लेवल मार्क करते हैं। तो पंद्रहवें टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो प्राइसेशन क्या चल रहा है, अप चल रहा है। बेरिश के लिए कब चलेंगे, जब इसका प्राइजेशन चेंज होगा। अभी हमारे पास हर्डल क्या बनेगा यहाँ पर, ये वाला, इसने रेंज बनाई हुई है सेवन फिफ्टी सिक्स की, अगर इसको ब्रेकआउट किया तो eight hundred round number. Down side के लिए इंपॉर्टेंट लेवल हमारे पास क्या है यहाँ पर, तो सबसे पहले तो ये वाला लो है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी अराउंड, क्योंकि लास्ट आज भी यहाँ पर देखे तो सपोर्ट लिया, अब गया डाउन आ गया, फिर से सपोर्ट लिया, फिर से अप, तो इसने क्या बनाई है, रेंज बनाई है और प्राइस क्या है फिफ्टी ई एम ए के आसपास है। तो अगर ओपन होने के बाद इस लो को ब्रेक कर देता है, क्योंकि रेंज भी है, अगर रेंज ब्रेक करता है तब जा सकते हैं डाउन साइड के लिए। फिर हमारे पास जो टारगेट होंगे तो यहाँ पर हम मार्क कर लेते हैं टारगेट। डाउन साइड के लिए नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर देखने को मिल सकता है, वो होगा सिक्स हंड्रेड के आसपास का हर्डल, ठीक है, six hundred round number, six hundred twenty ये बेस, इसको ध्यान रखना सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी, अगर इसको ब्रेक किया तो फिर नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर ये वाला हर्डल फाइव फिफ्टी फाइव का लेवल। तो ये कुछ टारगेट होंगे डाउन साइड के लिए। एक ट्रेंड लाइन भी अगर मार्क करूँ यहाँ पर, ये वाली ट्रेंड लाइन, फिर nifty में ध्यान रखना रेंज है, अगर ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है फिफ्टी ई एम ए बिलो अगर सस्टेन करता है तब जा सकते हैं डाउन साइड के लिए। फिर हमारे पास ये टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अप साइड के लिए अगर ब्रेक कर देता है तो एट हंड्रेड का राउंड नंबर है, यानी कि सेवन फिफ्टी फाइव का लेवल अगर ब्रेक करता है तब जा सकते हैं अप साइड। एट हंड्रेड का टारगेट होगा, अगर इसको भी ब्रेक कर देता है तो फिर नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर एक बार देख लेते हैं, एट फोर्टी थ्री के आसपास है यहाँ पर, ये एट फोर्टी का लेवल, अगर इसको भी ब्रेक किया तो फिर नेक्स्ट यहाँ पर नाइन हंड्रेड के अराउंड लेवल, यहाँ पर इसका गैप है क्या, छोटा सा इसका गैप भी है, एट हंड्रेड सेवेंटी अराउंड, ठीक है, nine hundred, eight seventy two nine hundred ये टारगेट होंगे अपसाइड के लिए। फिर nifty में ये ध्यान रखना, ठीक है, बाइंग ऑन डिप का ही सिनेरियो रहने वाला है, ये ध्यान, ये भी ध्यान रखना, नज़र में रखना, बाइंग ऑन डिप का ही व्यू है। और अप साइड से अगर प्राइस बनता है तो आप ऐसा नहीं कि डाउन साइड का ट्रेड प्लान नहीं करोगे, तो एसएल के साथ प्रॉपर वर्क करना, क्योंकि रेंज बनी हुई है। अगर फिफ्टी एम ए बिलो सस्टेन करता है और सेलिंग प्रेशर अगर दिखाई दे रहा है तब हम जा सकते हैं डाउन साइड, फिर हमारे पास ये टारगेट देखने को मिल सकते हैं।
चलिए यहाँ पर लेवल्स मार्क कर देती हूँ। ये हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल होगा 620, अगर इसको ब्रेक किया तो 550, और बीच में अगर हर्डल बनेगा तो बीच में मार्क कर देती हूँ यहाँ पर ताकि कंफ्यूज ना हो। ये वाला हर्डल यानी कि 600 राउंड नंबर, ये छोटे छोटे से टारगेट होंगे फिन nifty में। तो ये था डिटेल से nifty 50, bank nifty और फिन nifty के लिए। अगर आपको ऐसे अच्छा लगा फ्रेंड तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं कल सुबह साढ़े दस बजे लाइव स्ट्रीमिंग में। तब तक के लिए friend good bye and thanks for watching.